Hello and welcome to the studio traders. Bajaj Finserv को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड अपने private and public Telegram channel पर हमने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर एक स्टॉक शेयर किया था एंड अपने प्राइवेट TELEGRAM CHANNEL पर तीन स्टॉक शेयर किए थे। उन तीन के तीनों स्टॉक्स ने हमको अच्छा टारगेट दिया, जिसमें से बजाज फिनसर्व को हमने आज के दिन ट्रेड किया। बजाज फिनसर्व को डिस्कस करेंगे एंड एक ट्रेडर के पास उसकी अपनी एक चेकलिस्ट होनी चाहिए एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले की। ऐसे पाँच चेक पॉइंट्स आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, उसको देखिएगा, समझिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक, कमेंट्स एंड चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले बढ़ते हैं बजाज फिनसर्व के ऊपर। सो बजाज फिनसर्व में डे टाइम फ्रेम पर आते हैं एंड डे टाइम फ्रेम पर देखिए एक स्विंग बना हुआ है। हम लोग इस स्विंग को मार्क कर लेंगे। ट्वेंटी दिसंबर को हमने इंडसइंड बैंक का ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। हालांकि प्रॉफिट्स तो बड़े नहीं थे बट वो ट्रेड करने में बहुत मज़ा आया था, बहुत स्मूथ ट्रेड चला था। अब जैसे अपने वापस इसी रेंज पर आते हैं, इस लाइन को ब्लैक, इसका कलर चेंज करते हैं, ब्लैकिश करते हैं इसको थोड़ा सा। ओके, अब देखिए ये पूरा एक सपोर्ट एरिया है। आप जब जूम आउट करके इसे देखोगे या इवन चलते हैं यहाँ पर लोअर टाइम फ्रेम पर, ये या फिर लोअर टाइम फ्रेम से पहले, अ, डे टाइम फ्रेम को थोड़ा सा देखते हैं, इसको थोड़ा सा हम लोग, अ, जूम आउट करेंगे। देखिए प्राइस में एक आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि ये वो पॉइंट है जहाँ पर प्राइस आकर के बार बार आपका रुक रहा है। जैसे देखिए यहाँ पर रुका, अगेन अपसाइड, यहाँ पर दो बार मूवमेंट हो गया। आगे चल करके प्राइस ने एक सपोर्ट ब्रेक किया है ये वाला, और बाद में प्राइस फिर से नीचे सपोर्ट ले रहा है हमारा, और अगेन हमारे लेवल पर ही आ जाए जहाँ से हमने इसको ट्रेड किया था। अब देखिए हमें मालूम है कि प्राइस यहाँ से बार बार ऊपर की तरफ जा रहा है, अगर इसको गिरना है तो फिर ये सपोर्ट ब्रेक करके नीचे की साइड में आ जाएगा। वहीं अगर हम लोग इसके सेक्टर वगैरह को साथ में ले लेना तो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। दो जोन, जैसे ये ग्रीन वाली कैंडल हो गई और इसके बाद में हमारी ब्लैक वाली कैंडल, ये दो हमारी सिग्निफिकेंट कैंडल हैं डे टाइम फ्रेम के रीडिंग के अकॉर्डिंग। अभी आगे चल करके इन दोनों कैंडल्स के ऊपर भी थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर, अब यहाँ से सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर ही चलते हैं। देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने क्या किया है, जिस लेवल पर ये सपोर्ट ले रहा था आज उसी लेवल के नीचे इसने हमको हमारे एंट्रीज के कंफर्मेशन दिए। और एंट्री के कंफर्मेशन तो आज इतने प्यारे एंट्री के कंफर्मेशन थे, कोई बच्चा भी ट्रेड कर लेगा उसको। अभी देखते हैं क्योंकि ये थ्री, थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर था। ट्रेड बुक ओपन करती तो प्री लॉगिन है। सो ऑर्डर बुक पोजीशन या ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। चलिए ऑर्डर बुक देखते हैं कितनी क्वांटिटीज़ वगैरह हैं। लगभग 450 क्वांटिटी के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एग्जीक्यूशन की जो क्वांटिटीज़ आ रही थी वो 453 आ रही थी, तो थोड़ा सा राउंड नंबर में लाने के लिए हमने उसको 450 कर दिया था। एंट्री आज के ट्रेड की जो हमारी थी 1567.60 पर एंट्री थी। स्टॉप लॉस 1574.20 का स्टॉप लॉस था एंड 1539.95 पर हमने अपनी सारी क्वांटिटीज़ बुक कर ली थी। सो इसको भी एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट। सो, क्या ओवरऑल हमारी एनालिसिस रही थी एंड प्रॉफिट वगैरह एक बार देख लेते हैं पोजीशन बुक में। One two double four two point five zero, लगभग बारह हज़ार चार सौ रुपये के आसपास का हमारा ओवरऑल आज का प्रॉफिट है। एंड इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं।
देखिए ट्रेड्स में जब हम लोग एंटर करते हैं या फिर मॉर्निंग के जो सेशंस होते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें तय करनी पड़ती हैं। अब जैसे हमारा अपना रूल है कि हम नाइन फोर्टी फाइव से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते, थोड़ा सा मार्केट को सस्टेन होने का मौका दीजिए, अपने कुछ रूल्स बना लीजिए। अभी जिन रूल्स की हम बात कर रहे थे ना, आगे चलकर उसको डिस्कस करेंगे। कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले उन रूल्स को ज़रूर से ज़रूर आप देख लिया करो, बहुत हेल्प आपकी करेंगे, बहुत ज़्यादा हेल्प आपकी करेंगे। बजाज फिनसर्व के हायर टाइम फ्रेम की एनालिसिस स्टार्ट करते हैं, लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस पर जाएंगे एंड उसके बाद में अपनी चेकलिस्ट पर आएंगे। डे टाइम फ्रेम के लेवल्स पर यहाँ पर क्या हुआ, ये तो हमने ओवरऑल एक मोटा मोटा आपको एरिया मार्क करके दे दिया था, जो कि अपने प्राइवेट ग्रुप में भी हमने शेयर किया था। उसके अंदर एंट्रीज वगैरह क्या क्या लेनी है और एग्जिट्स भी कैसे करनी है, सारी चीज़ें हमने वहाँ पर इन्फॉर्म कर दी थी। अब देखिए मार्किंग के एग्जैक्ट पॉइंट्स पर आते हैं। जैसे कि हम अगर स्विंग्स को देख रहे हैं तो प्राइस अप से डाउन साइड की तरफ गिरता है एंड यहाँ पर एक जो स्विंग लगता है वो ये वाला है। हमारी ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल का जस्ट लो, आप इसको देखोगे तो ये फॉलिंग रोज का पैटर्न भी यहाँ पर फॉर्म कर रहा है, बट यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हमने फॉलिंग रोज पैटर्न का ही यूज नहीं किया। इसके बाद में अपनी रीडिंग एंड अब रीडिंग के बाद में क्या होता है, प्राइस में अभी थोड़ी देर पहले हमने एक ब्लैक और एक ग्रीन कैंडल को मार्क किया था। अब यहाँ पर हम अगर स्विंग को देख रहे हैं तो ये वाली जो हमारी कैंडल है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की कैंडल, सिर्फ आप प्राइस एक्शंस को देखो, वॉल्यूम्स को तो यहाँ पर अपने सिग्निफिकेशंस हैं ही, वॉल्यूम्स को ना देखते हुए अभी आप सिर्फ प्राइस के ऊपर फोकस करो कि यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया बन रहा है। अब आप इस ब्लैक वाली कैंडल को मार्क, ये हमारे आगे के लेवल्स हो गए। देखिए क्या ये जो ब्लैक वाली कैंडल हमने मार्क की है, क्या पीछे भी इस लेवल का अपना कुछ आइडेंटिफिकेशन है? तो हाँ है। प्राइस हमारा इसी लेवल से up and down, up and down, इन दोनों साइड के इसने मूव्स दिखाए ना, अप डाउन अप डाउन, यहाँ पर आकर के प्राइस हमारा रुक रहा है। हालांकि ये मूव्स देखते हुए हमने मार्किंग्स नहीं की, हमने अपने एक इंपॉर्टेंट कैंडल को मार्क किया। अब इस पूरी रीडिंग के according and lower lows lower highs के मेथड के अकॉर्डिंग जो हमको कैंडल हमारी सबसे अच्छी कैंडल मिल रही है वो है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की कैंडल। उसके अपने रीजन है। एक चीज मान के चलिए कि ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर की कैंडल हमारे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल है जो कि आगे की रीडिंग में हमें बहुत हेल्प करने वाली। यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया बन रहा है। अब आप देखिए कि प्राइस इस सपोर्ट से अप साइड की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। कुछ नहीं देखते हुए एक सिस्टम है जिसका हम लोग अक्सर यूज़ करते हैं, वो है कंफर्म कैंडल trading strategy. इसके ऊपर भी हमने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पर सेलर्स दिख रहे हैं या फिर बायर्स नजर आ रहे हैं। सेलर्स या बायर्स नहीं कहना चाहिए, यहाँ पर आपको मूव किस साइड का दिख रहा है। यहाँ पर हमें ज़्यादातर नेगेटिव कैंडल्स दिख रही हैं, जबकि पॉजिटिव कैंडल्स हमारे पास कुछ गिनी चुनी ही हैं। यानी कि ओवरऑल अगर हम देख रहे हैं तो ये चीज़ हमें मान के चलनी चाहिए कि यहाँ पर सेलर्स की पावर हमें ज़्यादा दिख रही है। ये मोटी मोटी चीज़ों। इस सपोर्ट के एरिया से प्राइस में देखिए अप साइड का एक मूव आया, जहां पर हमें एक ये सबसे पहली कैंडल दिखाई पड़ी जिसने volume का ब्रेकआउट किया था। यहाँ पर देखिए कहीं भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुए हैं, यहाँ नेगेटिव कैंडल्स बन रही हैं, ये पॉजिटिव कैंडल बनी, इसके बाद में फिर नेगेटिव कैंडल्स और यहाँ पर एक पॉजिटिव कैंडल का ब्रेकआउट हुआ। इसके बाद आप देखो कहीं पर भी कोई पॉजिटिव कैंडल्स का ब्रेकआउट अभी तक नहीं हुआ है। कोई भी पॉजिटिव कैंडल ऐसी कैंडल नहीं जिसने अपनी प्रीवियस कैंडल का हाई ब्रेक किया हो। यहाँ पर देखिए हाई ब्रेक नहीं हुआ, यहाँ पर भी हाई ब्रेक नहीं हुआ, यहाँ पर भी हाई ब्रेक नहीं हुआ। कंफर्म कैंडल मेथड के अकॉर्डिंग होता क्या है कि हमें वॉल्यूम्स की रीडिंग के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्राइस का तो अपना इंपॉर्टेंस होता ही है, बट प्राइस के अलावा सबसे ज़्यादा जो फोकस रहता है वो वॉल्यूम्स के ऊपर रहता है। कंफर्म कैंडल trading सिस्टम के अकॉर्डिंग तो हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया, बट अगर हम इसको एक्सप्लेन करने लगेंगे तो हो सकता है ये वीडियो आपका वन आवर या फिर वन एंड हाफ आवर तक चला जाए। सो उतना टाइम तो अपने पास नहीं है। मेन टॉपिक्स क्या हैं आज के हमारे, उसके ऊपर फोकस करेंगे। मोटी मोटी एक रीडिंग इसके ऊपर कर ले। अब यहाँ पर बायर्स के ब्रेकआउट हुए, मतलब एक पॉजिटिव कैंडल एक ऐसी कैंडल बनी जिसने काफी टाइम के बाद यहाँ पर ब्रेकआउट दिखाया ट्वेंटी एट्थ नवंबर को। ओके, इसका मतलब क्या होता है कि अब अगर यहाँ से प्राइस हमारा पॉजिटिव है तो इसे ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए। सिंपल सा लॉजिक है ना, अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो यहाँ से फिर प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना चाहिए, बट प्राइस अपने हाइस को तो ब्रेक कर नहीं रहा है, यहाँ पर अपने लोस को ब्रेक कर दिया इसने। ये लोस कौन से हैं? ये ब्लैक वाली कैंडल हमारी, इसके लो ब्रेक हुए। किस कैंडल ने ब्रेक किया? इस वाली कैंडल ने। और जब से मार्केट ने हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के थ्रू रेंजेस को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया है, तब से फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ नहीं गया है। ये देख रहे हैं ना, अगर इस ब्लैक वाली कैंडल का हम हाई मार्क करेंगे तो देखिए प्राइस अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है एंड सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है। ये अपने इस वाले स्विंग एरिया पर है। अगर हम इसको अपनी ऑब्जर्वेशंस की लिस्ट में रख रहे हैं और अगर ये ट्रेड करने का मौका हमें दे रहा है डाउन साइड में, क्योंकि हम देखें कि प्राइस रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है, व्यू डाउन साइड की तरफ का ही रखेंगे। अगर हमें प्राइस के अंदर ट्रेड करना है तो कोशिश ये करेंगे कि अगर शॉर्ट सेलिंग का मौका मिलता है तो हम करेंगे, बिकॉज ये जो दोनों ग्रीन और रेड कैंडल्स हैं ये कहीं ना कहीं हमको एक डायरेक्शन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब बात आ जाती है कि यहाँ से प्राइस अपने सपोर्ट्स को लगातार ब्रेक कर रहा है। इस ब्लैक वाली कैंडल के बाद में हमारा जो स्विंग पॉइंट बनता है वो ये वाला पॉइंट बनता है। तो ओवरऑल अभी इतनी रीडिंग से हमने क्या जाना है कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है। लास्ट सपोर्ट कौन से बने थे हमारे? अगर इस ब्लैक वाली कैंडल को हम लोग स्विंग मान रहे हैं तो इस ब्लैक वाली कैंडल के बाद में देखिए प्राइस ऊपर की तरफ जाने के बाद में ये जो ग्रीन कैंडल बन रही है, यहाँ पर देखिए प्राइस नीचे की तरफ आया था ना, यहाँ पर मूव आया और यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, यानी कि एक स्विंग इसने बना दिया था। और ये ग्रीन वाली कैंडल एक ऐसी कैंडल थी जिसने इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे क्लोजिंग की थी, मतलब कहीं ना कहीं तो स्ट्रांग है, बट प्राइस हमारा ऊपर जा रहा है, वॉल्यूम्स नीचे आ रहे हैं। इसका क्या मतलब होता है? कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ कम है। ये रेजिस्टेंस अगर प्राइस ब्रेक कर दे हमारा, ये वाला रेजिस्टेंस ब्रेक कर दे तो मूव अप साइड की तरफ हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट प्राइस अपने रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं कर रहा है, प्राइस हमारे सपोर्ट्स पर है, सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है, वॉल्यूम्स भी कम हो रही हैं और जब प्राइस हमारे लेवल को नीचे की तरफ तोड़ रहा है तो इसके अंदर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। फिर देखिए प्राइस ने हमारे लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक किया, वॉल्यूम्स वापस से इंक्रीज हो गए। फिर से प्राइस ने हमारे लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक किया, वापस से यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई। समझ में आ रहा है ना, मार्केट सब कुछ हमें दिखा रही है, बस क्या होता है एक पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए होता है कि किस तरह से मार्केट को रीड करें। आपको लग रहा हो कि ये कैंडल्स को रीडिंग और ये अप एंड डाउन क्लोजिंग वगैरह ये बहुत हार्ड है, एक्चुअली ये हार्ड नहीं है। प्रैक्टिस करेंगे ना हम लोग, अब जैसे क्लास के अंदर है तो पूरा प्रोजेक्ट होगा, थ्री वीक्स या इवन फोर वीक्स तक हम ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएंगे आपसे, ट्रेड एग्जीक्यूट होता रहेगा। अब उसमें बहुत सारी चीज़ें निकल के आती हैं कि आप कोई ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करो तो उसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब जब हम प्राइस को रीड करें तो इसमें अपनी सिग्निफिकेंट कैंडल कौन सी निकल के आएगी। अब ये रेंजेस तो हमने मार्क कर ली, बट इन रेंजेस का अपना एक इंपॉर्टेंस होता है, कब हम इन लाइंस को मार्क करेंगे और कैसे इन लाइंस के पास से रीडिंग्स स्टार्ट होती हैं। अब जब एक ही सिस्टम के ऊपर हम आपको इतनी सारी जब प्रैक्टिस करवाते हैं ना, तो फिर ये सिंपल हो जाता है। और वैसे भी आप कोई भी एक सिस्टम अपने पास फिक्स करके रख लो, शुरुआत में चार, पाँच, छः दिन, सात दिन, आठ दिन, इवन ये मान के चलिए महीने दो महीने वो टफ लगता है, बाद में फिर ईजी टू यूज़ होने के बाद में आप उसके अंदर आराम से काम करते हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर हमने आपसे कहा था कि आज के ट्रेड की एंट्री ऐसी थी कि कोई बच्चा भी ट्रेड कर लेगा। ऐसा क्यों? आप देखो lower to lower time frame पर चले जाओ, थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर इसका यूज़ बहुत कम ही होता है। यहाँ पर देखिए एक मदर कैंडल फॉर्म हुई, सिंपल सी चीज़ हम बता रहे हैं आपको, ये एक मदर कैंडल फॉर्म हुई। जैसे ही प्राइस ने इस रेंज के नीचे एक्टिविटी स्टार्ट की, हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, क्योंकि हायर टाइम फ्रेम पर तो हम देख ही रहे हैं प्राइस हमारा ऊपर से नीचे की तरफ गिर भी रहा है, हमारे लेवल को नीचे की तरफ भी ब्रेक कर दिया है। डे टाइम फ्रेम पर भी volume इंक्रीज हो रहे हैं एंड लोअर टाइम फ्रेम्स पर भी प्राइस अब नीचे की तरफ आ रहा है, तो यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। फिर से यहाँ पर देखिए प्राइस तो हमारा अपसाइड की तरफ गया बट वॉल्यूम्स गिर रहे हैं एंड यहाँ पर अगेन वॉल्यूम्स आ गई। ये देख रहे हैं, अब प्राइस ने फिर एक रिट्रेसमेंट दिखाया, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, प्राइस जब नीचे आ रहा है तो यहाँ पर फिर से volume इंक्रीज हो रही है। एंट्री करने के लिए इससे सिंपल सी चीज़ और क्या होगी? कोई इंडिकेटर आपको ये सब नहीं बताएगा, नहीं बताएगा, समझ में नहीं आएगा आपको। चीज़ें जब तक आप खुद तय नहीं करोगे कि हमें काम कैसे करना है ना, कुछ समझ में नहीं आएगा। ये अपना एंट्री और स्टॉप लॉस का, स्टॉप लॉस क्या है, बस इसी मदर वाली मदर कैंडल के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस पुट कर दिया, क्योंकि यही वो एरिया था जहां पर प्राइस आकर के इसने एक रिजेक्शन कैंडल फॉर्म कर दी थी। अब इसके बाद में हम देख रहे हैं कि प्राइस ऊपर की तरफ निकल गया। जाने के बाद में फिर हमको तो ये लगा था कि प्राइस अगर यहाँ से ऊपर की तरफ गया तो हो सकता है एंट्री पॉइंट पर जाए और यहाँ से कहीं मार्केट अपनी क्लोज हो जाए, क्योंकि स्टॉप लॉस लेना थोड़ा सा मुश्किल था, क्योंकि मार्केट जिस तरह से गिर रही थी आज की, लग नहीं रहा था कि प्राइस ऊपर की तरफ जाए। हाँ, ये हो सकता था कि हमारा प्रॉफिट कम हो जाए। दूसरी चीज़ हम ये भी देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स जब इतनी ज़्यादा आ रही हैं, वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, बायर्स इसके अंदर हमको नजर नहीं आ रहे, तो क्यों ना हम होल्ड करें इसको। देखिए प्राइस नीचे की तरफ आया, वापस से इसने एक स्विंग ब्रेक किया और फिर से इस स्विंग के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। ये सब गिरने की निशानी होती है। जब मार्केट को गिरना होता है ना, तो इस तरह से B O S, change of character आपको बहुत आराम से देखने को मिलेंगे। इसमें स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स हैं, प्राइस एक्शंस हैं, सारी चीज़ें आप मिला दो, वॉल्यूम्स को भी मिला दो, तो फिर बहुत अच्छा ट्रेड आप एग्जीक्यूट कर पाओगे। तो ओवरऑल अपनी ये एनालिसिस थी आज के ट्रेड की, एंड आई होप कि समझ में आया होगा जो भी चीज़ें अभी तक हमने आपसे बोली हैं। अब बढ़ते हैं अपने सेकंड चैप्टर की तरफ। एक चेकलिस्ट अगर हमें तैयार करनी है तो कैसे हम तैयार करेंगे? ट्रेडर्स चेकलिस्ट का मतलब ये होता है कि कोई भी ट्रेड अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो उसके पहले इन पॉइंट्स को देख लेना होगा। ये आपको मार्केट स्टार्ट होने से पहले ही मालूम होनी चाहिए कि मार्केट में हमें करना क्या है। अपनी फील्ड में बहुत प्यारा सा कोड है, trade what you plan and plan what you trade. वही ट्रेड कीजिए जो कि आपने मार्केट स्टार्ट होने से पहले प्लान कर लिया है, और जो प्लान किया है वही ट्रेड करो, उसके इतर नहीं।
मार्केट में जाकर के कोई नई स्ट्रेटजी नहीं बनानी है, मार्केट में जाकर के कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना है, वरना उसका इंपैक्ट बहुत बुरा पड़ता है। वही ट्रेड कीजिए जो कि आपको पहले से मालूम है कि हम जाएंगे और हमारे पास हमारी ये चेकलिस्ट है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें सारा का सारा काम करना है। बहुत से लोग होते हैं ये सारी चीज़ों से उनको मतलब ही नहीं है। रेड कैंडल देखी बाई, ग्रीन कैंडल देखी सेल, थोड़ा सा लॉस होने लगा कट, अच्छा फिर से ग्रीन कैंडल देख ली फिर बाई, थोड़ी देर प्रॉफिट दिखा है फिर से जो आपका लॉस है वो फिर से बढ़ना स्टार्ट हो गया, फिर निकल गए। लास्ट में देख रहे हैं कि पंद्रह सोलह पोजीशन बनी हुई है, प्रॉफिट तो किया नहीं, लॉस ही किया, और ब्रोकरेज हम इतनी दे करके आए जितना उतना प्रॉफिट कर लेते तो अच्छा रहता, मज़ा आ जाता, इतनी इतनी ब्रोकरेज दे करके आते हैं। सबसे पहला होता है स्टॉक सिलेक्शन। आपको मालूम होना चाहिए कि हमें स्टॉक्स निकालने कैसे हैं, चाहे वो एक दिन पहले आप मार्किंग करके निकालो, चाहे किसी स्कैनर से निकालो, अपने किसी एक्सेल फाइल से निकालो, आपकी डेली वॉच लिस्ट के अंदर आपके वो फिक्स्ड स्टॉक हैं तो वहाँ से निकालिए। आपके पास एक फिक्स्ड मेथड होना चाहिए जहाँ से आप अपने स्टॉक्स को निकालोगे। हमने स्टॉक सिलेक्शन बोला, अभी हमने अपने स्टॉक्स को फिल्टर नहीं किया। हो सकता है स्टॉक सिलेक्शन में आपके पास दस, बारह, पंद्रह या बीस स्टॉक्स आ जाए। Second number, filter your stocks. अब जितने भी स्टॉक्स हमने सिलेक्ट किए इसमें से हम फिल्टर कर लेंगे कि हमारे अकॉर्डिंग, हमारे सिस्टम के अकॉर्डिंग सिलेक्ट किए हुए उस स्टॉक्स में से कौन है जो कि पूरे रूल्स को फॉलो कर रहा है। आपके सेटअप में आपके सिलेक्ट किए हुए स्टॉक्स में से कौन सा स्टॉक है जो कि फिट बैठ रहा है, आप उसको निकाल लोगे, उसको फिल्टर कर लोगे। ये सेकंड पॉइंट होगा। Third point, mark your level. आपको जिस भी पॉइंट से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है उस लेवल को मार्क करो, रूल्स बनाओ, उन रूल्स को फॉलो करो। ऊपर लिखा ना, trade what you plan, plan what you trade. जिस भी लेवल से आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है वो आपको मालूम होना चाहिए, कहीं से भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हो जाएगा। अगर आपको मालूम है कि एक्स वाई जेड कोई स्टॉक है जिसकी वैल्यू 1.45 रुपीज़ है, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो 1.45 से ही ट्रेड हो जाएगा, उसका एक सर्टेन पॉइंट ऑफ एरिया होगा जितने लेवल पर आप उसको ट्रेड करोगे। तो मार्क योर लेवल्स जहां से आपको ट्रेड्स के अंदर एग्जीक्यूशन करना है। फोर्थ आता है decide your trend. Trend identification, जिसके बारे में हम अक्सर बात करते हैं। आज का भी आपने वीडियो देखा ना, उसमें कैसे हमने ट्रेंड आइडेंटिफाई किया हायर टाइम फ्रेम पर। लोअर टाइम फ्रेम पर प्रोसेस थोड़ा सा बारीक हो जाता है, उसको समझने के लिए फिर आपको धीरे धीरे काफ़ी सारी प्रैक्टिस करनी होगी और कुछ छोटी छोटी टेक्निक्स होती हैं। अब वो हायर टाइम फ्रेम हो या फिर लोअर टाइम फ्रेम हो, लेवल्स मार्क करने के बाद में ऐसा नहीं है कि प्राइस आपका आपके लेवल के नीचे शॉर्ट मार दो, प्राइस आपका आपके लेवल के ऊपर है बाई कर लो, ये नहीं। ट्रेंड आइडेंटिफाई कीजिए और आपके निर्धारित किए हुए दिशा में ही जब वो प्राइस मूव करेगा तभी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। बहुत बार होता है हम लिख देते हैं कि हमारा पॉइंट 100.50 के नीचे शॉर्ट होगा, होता है कि 100.50 के नीचे वो जाता ही नहीं, वो ऊपर ही निकल जाता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बाई हो जाएगा, करना सेल ही है। फिफ्थ आता है आपका एक्स्ट्रा कंफर्मेशन। अब एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के तौर पर आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हो, मतलब कोई काउंटिंग नहीं है। आपको किसी भी एक सेगमेंट के स्टॉक को ट्रेड करना है, उसमें कंफर्मेशंस क्या हो सकती हैं। मान लीजिए आप price action के थ्रू ट्रेड कर रहे हो तो उसमें आप वॉल्यूम्स के साथ कंफर्मेशन ले सकते हो। अगर आप किसी इंडिकेटर का यूज़ करो तो उस इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। दूसरा, अगर आप मेटल सेक्टर के अंदर काम कर रहे हो, आप टाटा स्टील को ट्रेड करना चाह रहे हो, तो एक बार देख लो कि जे एस डब्ल्यू स्टील क्या कर रहा है, इवन आपको वो सेक्टर क्या कर रहा है। इससे ये तय हो जाता है कि जिस भी साइड में आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो, एक्चुअली मार्केट का मूव उसी डायरेक्शन में हम लोग ये देखते हुए ही ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। सिक्स, आपका risk management and money management बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये टेक्निकली अगर आप गलत हो जाओ तो वो गलती एक्सपेक्टेड है, वो ऐसी गलती जो कि कल सुधर सकती है, सही हो सकती है, लेकिन एक दिन अगर आपने रिस्क मैनेजमेंट में एग्रेसिवली जितना भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करते हो, जितने रुपए के साथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो, मान के चलिए हम थाउजेंड रुपीज़ का ही रिस्क लेते हैं हर ट्रेड में, जस्ट इमेजिन हम थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क लेते हैं, लेकिन किसी दिन हम हाइपर हो गए, एग्रेसिव हो गए, हो सकता है उसी दिन हम दस हज़ार रुपये का रिस्क ले रहे हैं। यहाँ पर क्या हुआ, हमने अपने मनी एंड रिस्क मैनेजमेंट इन दोनों को ही ब्रेक कर दिया। हो सकता है दस दिन, पंद्रह दिन या फिर इवन एक महीने की जितनी भी हमारी मेहनत है, सिर्फ एक दिन हमारा मनी मैनेजमेंट बिगड़ा एंड फुल मंथ की हमारी जितनी भी अर्निंग है सारी की सारी मिट्टी में चली गई, कोई वैल्यू नहीं बची उसके ऊपर, सब सब बेकार हो गई। इसीलिए बोला जाता है टेक्निकली अगर आप गलत हो चलेगा, risk management and money management and इसके साथ ही आता है आपका इमोशनल मैनेजमेंट। इमोशंस आपके किस तरह से उसको आप कैरी ऑन कर रहे हो लाइव मार्केट के अंदर, उसको हम ट्रेडर्स की चेकलिस्ट में नहीं डाल सकते बिकॉज वो एक साइकोलॉजिकल चीज़ है। अब उसमें ये नहीं करेंगे कि हम मार्केट में जाएंगे तो हम यही सोचेंगे, ये पहले से तय नहीं कर सकते। जब आपका ट्रेड चल रहा होता है तो उसी वक्त आपको अपने इमोशंस के साथ गेम करना होता है, खेलना होता है, बचा के रखना पड़ता है खुद को। प्रॉफिट चल रहा है तो हमें और चाहिए, हम रुकेंगे। लॉस हो रहा है स्टॉप लॉस तक जैसे कि हम बाहर होल्ड नहीं करेंगे। सो ट्रेडर्स की चेकलिस्ट से बाहर हमारी ये इमोशनल मैनेजमेंट, जिसको हम साइकोलॉजी बोलते हैं। Seventh number, your quantity. Risk और मनी मैनेजमेंट की काउंटिंग्स के बाद में आपके पास क्वांटिटी निकल आती है। रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट की काउंटिंग के बाद आपके पास आपकी क्वांटिटी निकल आती है कि आपको पर्टिकुलर किस स्टॉक के अंदर कितनी क्वांटिटीज चाहिए। जस्ट इमेजिन अगर हमारी रिस्क लेने की कैपेसिटी है थाउजेंड रुपीज़, मतलब आज हम थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का लॉस नहीं करेंगे, यही हम मान करके चलते हैं। अब आपके पास एक्स वाई जेड कोई स्टॉक है जिसकी वैल्यू है हंड्रेड रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़ की वैल्यू के स्टॉक के अंदर हमारा जो स्टॉप लॉस आ रहा है वो जस्ट एक रुपये का स्टॉप लॉस है और हमारा रिस्क कितना है थाउजेंड रुपीज़ का, मतलब हम एक हज़ार स्टॉक्स इसके अंदर ले सकते हैं। हम पंद्रह सौ स्टॉक नहीं लेंगे क्योंकि तब हमारा जो रिस्क है वो बढ़ करके पंद्रह सौ हो जाएगा। या फिर दो रुपये का अगर हमारा स्टॉप लॉस आएगा तो हम थाउजेंड रुपीज़ को दो से डिवाइड कर देंगे, कितना आएगा पाँच सौ। पाँच सौ क्वान्टिटी के साथ में ही हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, ये आपको होना चाहिए। ऐसा नहीं है मार्केट में गए कितनी क्वांटिटी हमको हमारा ब्रोकर दे रहा है, एक हज़ार, एक हज़ार मार दी, खत्म, सारी क्वांटिटी सारा रिस्क ले लिया। ये नहीं, आपको डिसाइड करना पड़ेगा आपका रिस्क कितना है, रिस्क के अकॉर्डिंग आप अपना मैनेजमेंट करोगे, फिर अपनी क्वांटिटीज़ काउंट करके ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ये एक प्रोफेशनल वे होता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के, जितनी भी चीज़ें हम बता रहे हैं। बाकी अगर आप गैम्बलर टाइप का ट्रेड, ट्रेड वगैरह एग्जीक्यूट करो तो उसके लिए तो फिर आपको इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, सारी चीज़ें आप स्किप कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप आपका eight stop loss, nine entry and ten target, या फिर बोल सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग। ये तीनों चीज़ें हम डिसाइड करते हैं। हमारा एंट्री कहाँ पर रहेगी, स्टॉप लॉस कितना आ रहा है हमारा, टारगेट हम कहाँ पर बुक करेंगे। टारगेट आपका मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग भी हो सकता है और टेक्निकली भी हो सकता है, ये पूरी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती है। मनी मैनेजमेंट से हमारा मतलब कि अब आप मान के चलिए कि आपका स्टॉप लॉस दो रुपये का है, आप चार रुपये का प्रॉफिट बुक करोगे। आपका स्टॉप लॉस तीन रुपये का है, आप नौ रुपये का प्रॉफिट बुक करोगे या फिर बारह रुपये का बुक करोगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना प्रॉफिट लेना चाहते हो। या फिर ये भी होगा जिस स्टॉक आप ट्रेड कर रहे हो उसकी कैपेसिटी कितनी है चलने की, ये भी तो मालूम होना चाहिए ना। यही सारी चीज़ें एनालाइज करके हम लोग अपना टारगेट निकालते हैं। अब टेक्निकली अगर हमें निकालना हो तो हमें देखना होगा प्रीवियस डे की कौन सी कैंडल इंपॉर्टेंट है, हायर टाइम फ्रेम पर कौन सी कैंडल हमारी इंपॉर्टेंट बन रही है। हम अगर किसी इंडिकेटर का यूज़ करें या इवन फिबोनाची का यूज़ करें तो वो, वो कहाँ तक हमको मूवमेंट दिखा रहा है। volume प्रोफाइल का अगर आप यूज़ करें तो हमें कल के कौन से लेवल्स मिल रहे हैं या फिर उसके पहले के कौन से लेवल, ये सब टेक्निकल एस्पेक्ट्स हो गए टारगेट निकालने के। लेकिन ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले मालूम होना चाहिए। ये नहीं कि हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, दो रुपये का स्टॉप लॉस और एक रुपये का हम प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म में आप बहुत बुरी तरह से गिर जाओगे, क्योंकि एक दिन आप एक रुपये का प्रॉफिट करोगे, दूसरे दिन दो रुपये का लॉस कर दोगे, बराबर आप एक दिन पीछे चले गए। टारगेट पहले से मालूम होना चाहिए कि हम कहाँ पर बुक करेंगे। आपको अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंग अगर वो ट्रेड फेवरेबल आरआर के साथ मिला तभी करेंगे, रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो के अकॉर्डिंग, अदरवाइज लीव इट, जाने दीजिए उसको, हम दूसरे ट्रेड्स वगैरह अपने एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये दस पॉइंट हो गई आपकी चेकलिस्ट। इलेवेंथ नंबर आप बोल सकते हो आपका फिक्स्ड सिस्टम। आपके पास आपका एक फिक्स्ड सिस्टम होना चाहिए। हर बार इस चीज़ को हम रिपीट करते रहते हैं, फिक्स्ड सिस्टम होना बहुत ज़रूरी है। आज आप किसी सिस्टम से ट्रेड कर रहे हो, कल आप किसी सिस्टम से ट्रेड कर रहे हो, आज आप कोई सेगमेंट ट्रेड कर रहे हो, कल आप कोई सेगमेंट ट्रेड कर रहे हो। कल हम करेंसी को, किसी से हमने सुना कि करेंसी में बहुत फ़ायदा होता है तो हम करेंसी में चले गए। फिर हमने सोचा नहीं डेरिवेटिव्स में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है ना, तो हम डेरिवेटिव्स में आ गए। फिर आपको समझ में आया कि यार वहाँ तो लॉस बहुत ज़्यादा है, सीखते वीखते कुछ है नहीं, इक्विटी करते हैं चलो। तो आपने देखा किसी को कि इक्विटी में आ गए, इक्विटी में थोड़े दिन किया, फिर आप चले गए गोल्ड, क्रूड, मेटल, आप इनको सबको ट्रेड करने लगे, आप सिल्वर को ट्रेड करने लग गए, है ना। उसके बाद में फिर आप फॉरेन मार्केट में शिफ्ट हो गए, फिर आप टेस्ला को ट्रेड करने लगे, फिर आप माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट को ट्रेड करने लग गए। फिक्स्ड रहिए, जिस भी सेगमेंट को ट्रेड करना है सेगमेंट निकाल दीजिए, और जिस सिस्टम से ट्रेड करना है वो सिस्टम फिक्स। इसके अलावा हमें फिर अब देखना नहीं है, लॉस भी देना है उसी सिस्टम से और प्रॉफिट भी लेना है तो उसी सिस्टम से ही लेना। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ वैल्यू आपकी इंक्रीज हुई होगी। आने वाले ट्रेड्स में जो भी आप एग्जीक्यूशन करोगे उसमें इन सारी चीज़ों को अप्लाई करना, आप देखना आपके अंदर एक आप खुद ग्रोथ महसूस करोगे। आपको लगेगा कि हाँ एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हमने इतनी सारी चीज़ें की हैं। एक चीज़ और, ज़रूरी नहीं है कि ये सारी चीज़ें आप कल से अप्लाई कर दो और आप प्रॉफिट में आ जाओ। ऐसा भी होगा ना कि चलो ठीक है आज हम ये दस के दस चीज़ें देखते हैं, देखते हैं कि प्रॉफिट होगा या नहीं। ये एक दिन की करने की चीज़ नहीं है, but unprofessionally without any type of system आप अगर मार्केट को लॉस दोगे तो वो लॉस लॉस ही करता रहेगा। कल भी लॉस होगा, परसों भी लॉस होगा, अगले दिन भी लॉस, वो लॉस होगा, क्योंकि वो सिस्टमेटिक नहीं है। लॉस भी करो सिस्टम में रह के करो, वो प्रॉफिट में चेंज होगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट चेंज होगा। Thanks and we will meet again.